त्रिशंकू बेचारा एक गंदे मुहले में एक छोटे से कच्चे मकान में रहने वाला स्कूल मास्टर हिंदी के खास्य वेंग्य समराण हरिशंकर परसाई जी की कहानी त्रिशंकू बेचारा इसी स्कूल मास्टर के जीवन से सम्बदित है आपने तरशंग को स्वर्ग के बारे में सुन रखा होगा हिंदू मिथॉलजी में रशी विश्वामित्र ने ऐसे ही एक स्वर्ग का निर्मान किया था अपने तपो बल के सहारे उस पौरानिक कथा का जिक्र यहां करना जरूरी है परसाई जी ने उसी पौरानिक कथा को आधार बना कर ही यह कथा लिखी है कथा कुछ इस प्रकार जाती है पुरानों में सूर्य वम्ष के एक राजा हुआ करते थे राजा सत्यवर्थ सत्यवर्थ के मन में एक इच्छा जागरत हुई कि वे सर्शरीर मतलब अपने शरीर सहित स्वर्ग पहुँचे अपने इस आगरह की पूर्थी के लिए वे रिशी वशिष्ट के पास पहुँचे लेकिन रिशी वशिष्ट ने उनके इस आगरह की पूर्थी में उनकी सहायता करने से मना कर दिया क्योंकि वो प्रकृती के नियम के विरुद था, कोई भी व्यमानव शरीर सहित स्वर्ग पहुँची नहीं पाता था जब रिशी वशिष्ट ने इंकार कर दिया, तो राजा सत्यवरत अपनी इस चाह को लेकर वशिष्ट के पुत्रों के पास गए अब देखे, जब स्वयम पिता ने इंकार किया है, तो पुत्र थोड़े ही मानने वाले थे, इस पर सत्यवरत को काफी गुस्सा आया, और वे वशिष्ट के पुत्रों को भला बुरा कहने लगी इस पर रशी वशिष्ट के पुत्रों ने राजा सत्यवरत को चांडाल होने का श्राप दिया और इस प्रकार रशी वशिष्ट के पुत्रों के श्राप से राजा सत्यवरत चांडाल हो गए चांडाल मतलब एक ऐसा वर्ग जो जाती से बाहर माना जाता है जिसे अच्छूत माना जाता है और जो अधिक तर समशान कर्मी होते हैं जो मृत देहूम को जलाते हैं समशान भूमी में रहते हैं हड्डियों की माला पहनते हैं और जिन्हें काफी निचले दरजा का माना जाता है और इस प्रकार चांडाल हुए राजा सत्यवरत को अपना राजे छोड़ना पड़ा और वे त्रशंकु नाम से जाने जाने लगे वे त्रशंकु बन गए उन्हो भटकते हुए त्रशंकु की भेंट रशी विश्वामित्र से हुई जिन से उसने अपनी परिशानी बताई रिशी विश्वामित्र की वैसे भी रिशिष्ट वशिष्ट से बनती न थी और उन दोनों में प्रतिद्वंदता थी, competition था अधा रिशी विश्वामित्र ने ये चैलेंज स्वीकार कर लिया और कई रिशी मुनियों को एकत्रित कर विश्वामित्र जी ने घोर तपस्या शिरू कर दी यग्य के प्रभाव से त्रशंकु स्वर्ग की और उठने लगे अब देवतागन असमंजस में पड़ गए त्रशंकु का इस प्रकार सशरीर अर्थात शरीर सहित स्वर्ग में प्रवेश देवताओं को कदाप्पी मानने न था प्रकृती में फिर कोई नियम वियम ही नहीं रह जाएगा धर्थी के सभी लोग अगर इस प्रकार शरीर सहित स्वर्ग लोग पहुँचने की आशा रखने लगेंगे तो आखिर प्राकृतिक नियम का क्या होगा अतह देवताओं के आगरह मुताबिक देवों के देव इंद्र देव ने त्रशंकृ को स्वर्ग में प्रवेश करने ही नहीं दिया उसे वापस धर्ती के और धकेला और जब विश्वामित्र जी को यह पता चला तो उनका एकदम इगो हर्ट हो गया वे भी देवों से कुछ कम न थे उन्होंने अपनी हार को रोकने और अपने सम्मान को बचाने के लिए त्रशंकृ को धर्ती में नयानी दिया फल स्वरूप त्रशंकृ बीच रास्ते में ही लटकने लगे अब भी लटके हुए हैं न स्वर्ग में पहुँच पाए न धर्ती में विश्वामित्र को अपनी लाज रखनी थी सेल्फ एस्टीम का सवाल था दूसरी और देवताओं को भी खुश रखना था अतह त्रशंकृ को जहां वो लटका हुआ था वहीं विश्वामित्र जी ने एक स्वर्ग का निर्मान किया जिसे हम त्रशंकृ स्वर्ग कहकर पुकारते हैं यहीं से शुरू होती है त्रशंकृ स्वर्ग का प्रयोग आम भाशा में उस सवस्था को त्रशंकू स्वर्ग में रहना कहा जाता है जब ना तो इंसान अपनी इच्छा पूर्ती प्राप्त कर खुश हो पाता है और ना दुखी लटका रह जाता है निराथार लटकने का भाव प्रदर्शित करने के लिए त्रशंकू शब्द का प्रयोग होता है और त्रशंकू स्वर्ग क्या होता है ए यूनिवर्स ओफ कॉम्प्रमाइस समझोते का ब्रह्माट हम एलेक्शन्स के बाद जिसमें किसी पार्टी या राजनीतिक दल या गटबंदन को स्पष्ट बहुमत अथ्वा मैजॉरिटी प्राप्त न हो तो उस विधान सभा को भी हम त्रशंकू विधान सभा कहते हैं इसी केंद्रिय भाव को मन में रख कर हास्य व्यंग्य समराट हरिशंकर परसाई जी ने यह कहानी लिखी और हरिशंकर परसाई एक व्यंग्यकार के रूप में काफी सफल लेखक थे वो जो भी लिखते थे उसमें हसाने वाली बात भी थी और समाज में जो विसंगतिया हैं उसके बारे में हमें सोचने के लिए भी वो उनका लेख मजबूर करता है तो चलते हैं त्रशंकु बेचारा कहानी की और किसी शहर के एक गंदे मुहले के एक छोटे से कच्चे मकान में एक आदमी रहता था उसका नाम त्रशंकु था वह एक स्कूल में पढ़ाता था तो यह है कहानी का नायक हमारा त्रशंकु वो एक गंदे मुहले में एक छोटे से कच्चे मकान में रहता था उसका नाम त्रशंकू था और वो एक स्कूल मास्टर था गंदे महले में रहता था ये आपको ध्यान में रखना है और छोटे से कच्चे मकान में रहता था यों त्रशंकू को लगभग हर चीज से असंतोश था पर सबसे अधिक शिकायत अपने मकान से थी उसके जीवन की सबसे बड़ी अभिलाशा थी कि मैं अच्छे मुहले में अच्छे मकान में रहूं मकान मालिकों के जो बेटे उसकी स्कूल में पढ़ते थे उन्हें वह बहुत प्यार करता था परीक्षा के मौसम में उन्हें महत्वपोन प्रश्न बता आता था और अधिक नंबर भी देता था सोचता था किसी दिन कोई मकान मालिक मुझसे प्रसन्न होकर पूछेगा तुझे क्या चाहिए और मैं कहूंगा एक अच्छा सा मकान तो ये जो मास्टर थे जो त्रिशंको नाम से स्कूल में पढ़ाते थे और उनकी क्या खासियत थी कि वो लगभग हर चीज से असंतोश थे उन्हें कभी खुशी नहीं होती थी कि वो अपने जीवन के जो कुछ भी उन्हें मिला उससे उन्हें कोई खास संतोश नहीं था और सबसे अधिक शिकायत उनको किस बात पर थी कि उन्हें कोई अच्छा मकान नहीं था उनकी जीवन की सबसे बड़ी इच्छा ये थी उसकी सबसे बड़ी अभिलाशा यही थी कि कोई अच्छे residential area में, कोई अच्छे मुहले में एक अच्छे से मकान में रहे. और इसलिए वो क्या करते थे? अपने क्लास में जो मकान मालिकों के बेटे थे, उनका खास ध्यान रखते थे. उन्हें काफी प्यार करते थे, परिक्षा के मौसम में उन्हें important questions बता देते थे, अधिक नमबर दे देते थे. किस आशा से ये सब करते थे, ये school master, कि ये बात उनके माता-पिता को पता लगे, और एक दिन अच्छानक वो पूछे, कि भई master जी, तुम्हें क्या चाहिए, तो इनके पास आंसर एकदम रड़ी था, ये क्या कहेंगे, मुझे एक अच्छा सा मकान चाहिए. तो यहां से ये कहानी शुरू होती है, एक अध्यापक की, एक master की, जो एक गंदे मुहले में चोटे से मकान में रहे कर, एक अच्छे मकान में रहने की, एक अच्छे मुहले में रहने की आशा पाल राव हो. और अपने इस आशा के कारण, ये अध्यापक उन बच्चों से ज़्यादा प्यार करता था, जिनके पिता मकान मालिक हो और उनको ज़्यादा नमबर देता था उनको exams के questions बहले ही बता देता था और इस आशा में रहता था कि एक ना एक दिन कोई न कोई मकान मालिक इन बच्चों की जो पिता है कोई न कोई तो पूछेगा ही कि मास्टर हम आपसे प्रसन्य हुई आपने हमारे बच्चों को ये सब बता दिया है मार्क ज़्यादा दिये हैं आपको क्या चाहिए तो जट से ये उतर देंगे मुझे एक अच्छा सा मकान चाहिए उस शहर के rent controller विश्वामित्र थे विश्वामित्र मकानों के किराये पर नियंद्रन रखते थे और खाली मकान किरायदारों को देते थे विश्वामित्र का लड़का त्रशंकू की कख्षा में पढ़ता था और त्रशंकू भी उसे बहुत प्यार करता था लड़का पढ़ाई में बहुत कमजोर था और विश्वामित्र ने उससे कह दिया था कि पुस्तकें संभाल कर रखना अगले साल यही काम आएंगी पर त्रिशंकू ने उसे कुछ ऐसे प्रश्ण बताए और बाद में कुछ इस तरह उसके नंबर भरवाए कि वह पास हो गया तो जिस स्कूल में त्रिशंकू मास्टर पढ़ाते थे उसी स्कूल में रेंट कंट्रोलर विश्वामित्र का बेटा भी पढ़ता था रेंट कंट्रोलर थे विश्वामित्र मतलब उस शहर के जो भी किरायदार हैं उनका रेंट कंट्रोल करना और किराय पर नियंदरन रखना और खाली मकान किरायदारों को दिलाना ये सब काम विश्वामित्र का था और विश्वामित्र का लड़का तुरिशंगों के कक्षा में पढ़ता था और वो लड़का पढ़ाई में बहुत कमजोर था बहुत वीक था पढ़ाई में और विश्वामित्र ने पहले से ही कह रखा था कि बेटा इन बुक्स को संभाल कर रखना अगले साल भी काम आएंगे मतलब तुम तुमारे पास सुनी की उमीद बहुत कम है तो अगले साल इन पुस्तकों से काम चलाया जा सकता है इतना कमजोर था लड़का लेकिन तरशंकू मास्टर ने क्या किया कुछ ऐसे प्रश्णों से बता दिये एक्सायम से पहले और बाद में उसके नंबर उसके माक्स कुछ इस तरह डाल दिये कि वो पास हो गया विश्वामित्र बहुत प्रसन्न हुए एक दिन जब तुम्हारे लड़के के पास होने की मिठाई था रहा था तब वे बोले त्रशंको मास्टर मैं तुमसे बहुत खुश हूँ मैं तुम्हारे लिए कुछ करना चाता हूँ बोलो तुम्हे क्या चाहिए त्रशंको इसी शन्न का वर्षों से इंतजार कर रहा था उसकी आँखों में कितने ही मकान जूल गए पर उसने उतावली नहीं की बड़े धीरत से बोला साहर मैंने ऐसा क्या किया है जिसका बदला चाहूँ मैंने तो अपना कर्तव्य किया है आप सारे शहर के लोगों को रहने के लिए मकान देते हैं और आपका ही लड़का पास न होता तो शहर के लिए बड़ी शरम की बात होती मैंने तो एक नागरिक के नाते अपना कर्तव्य किया है मुझे आपकी कृपा के सिवा और कुछ नहीं चाहिए अब देखिए मास्टर त्रशंकू की कृपा से विश्वामित्र का बेटा जो पड़ने में बहुत कमजोर था पास हो गया और विश्वामित्र मिठाई खिला रहे थे अथ्यापकों को तो त्रशंकू मास्टर जब मिठाई खा रहे थे तो विश्वामित्र जी ने प्रसन्न होकर कहा त्रशंकू मास्टर मैं तुमसे बहुत खुश हूँ, मैं तुमारे लिए कुछ करना चाता हूँ, बोलो तुम्हें क्या चाहिए। अब देखें तृशंकू इसी शन के लिए वर्षों से इंतजार कर रहे थे, कि कभी न कभी कोई न कोई लड़के का पिता आकर इस प्रकार पूछेगा, उसकी आँखों में कितने ही मकान जूल गए, और उसे ये भी पता था कि इस प्रकार के प्रशन पूछे जाने पर उत्त क्या देना है, वो तो एक अच्छा मकान चाहता था, और लेकिन उसने उतावली नहीं की, देखिए जल्दी हटबड़ी नहीं की, उसने अपनी जल्दी से ये नहीं कह दिया कि भई मुझे एक मकान चाहिए, वो भी बहुत चतुर था, बड़े धीरत से बोला, साहब मैंने क्या किया है, जिसका बदला चाहूं, वो ऐसे अभिने करने लगा, जैसे उसके मन में कोई चाह है ही नहीं, वो कहने लगा, साहब मैंने ऐसा क्या किया है, जिसका बदला चाहूं, मैंने तो अपना करतव्य किया है, बस मेरी ड्यूटी थी, मैंने कर लिया, मैं पढ़ाता और वैसे भी सारे शहर के लोगों को रहने के लिए मकान आप देते हैं और आपका ही लड़का पास नहो तो शहर के लिए कितनी बदनामी होगी। इसलिए मैंने एक नागरिक के नाते, एक सिटिसन होने के नाते, एक अध्यापक होने के नाते मैंने बस अपना कर्तबी किया है मुझे आपकी कृपा के सिवा और कुछ नहीं चाहिए बड़ी चतुरता पूर्वक त्रशंकु ने इस प्रकार उत्तर दिया इन शब्दों से विश्वामित्र का हर्दय और चोड़ा हो गया वे त्रशंकु पर दया करने के लिए बहुत लालाई थो उठे बोले, नहीं त्रशंकु, तुम कुछ मांग लू, तुम्हारा मुझ पर रन है बालक का एक पिता जन्मदाता है और दूसरा विद्या देने वाला तुमने लड़के को पढ़ाई लिखाई के सिवा, यह अमूल्य विद्या भी सिखाई है कि आयोग्य होकर भी सफलता कैसे प्राप्त करने चाहिए तुम्हारा दर्जा मुझ से भी उंचा है बोलो, तुम्हें क्या चाहिए अब देखिए जब विश्वामित्र काफी प्रसन्न होकर प्रशंकु मास्टर से पूछते हैं कि आपको क्या चाहिए, मैं बदले में कुछ करना चाहता हूँ तो तुर्शंकु मास्टर ने बड़ी चतुरता पूर्वक ये कहा कि भई मैं तो एक नागरी के नाते मैंने अपना कर्तविय किया है मुझे आपकी कृपा के सिवा मुझे कुछ नहीं चाहिए ऐसे कहने पर विश्वामित्र का हरदय और चोड़ा हो गया वे तृशंकु पर दया करने के लिए एक्तम लालाई थोटे बोले नहीं तृशंकु तुम कुछ मांग लो तुमारा मुझे पर रण है देखे तुमारा मुझे पर रण है मैं आभारी हूँ और मैं कुछ अपना रण का बदले में कुछ करना चाहता हूँ और उन्होंने ये भी कहा कि देखे बालक का एक पिता जन्मदाता होता है और एक दूसरा पिता विद्या देने वाला होता है मेरे बालक का जन्मदाता तो मैं हूँ लेकिन आपने मेरे बालक को विद्या प्रदान किया है और कैसी विद्या प्रदान की है? पढ़ाई लिखाई के सिवा आपने यहां अमूल्य विद्या सिखाई है कि अयोग्य होकर भी सफलता कैसे प्रात करनी चाहिए ये एक बहुत बड़ी बात है आपने इस सामान्य विद्या नहीं सिखाई है देखे मेरा बेटा जानता था कि वो कमजोर है मेरा बेटा जानता था कि अगले साल भी उसे इसी कक्षा में बैटना पड़ेगा और लेकिन आपने एक ऐसी विद्या सिखाई कि पड़ाई लिखाई के सिवा भी जीता जा सकता है अयोग्य होकर भी योगिता कैसे प्राख करनी जाएए ऐसी अमूल ये विद्या आपने सिखाई तो इसलिए जन्मदाता के रूप में मेरा जो दरजा है मेरा जो position है पिता के रूप में उससे भी आपका position उँचा है बोलो तुम्हें क्या चाहिए देखे आपका मेरा run बनता है तुम्हारा मुझ पर run है मैं उस रंड को चुकाना चाता हूँ, मैं काफी आभारी हूँ, क्योंकि जिंदगी में सफल होने के लिए ये एक विद्या मेरे बेटे के लिए बहुत जरूरी है, कि अयोग्य होकर भी कैसे सफलता प्राक्त करें, और वो विद्या आपने सिखाई है, और आपको बोलना ही हो कि आपको क्या चाहिए, त्रिशंकु ने देखा कि लोहा खूब गरम हो चुका है, उसने कहा, अच्छा साहब, अगर आप प्रसन्न हैं, तो मुझे किसी अच्छे मुहले में एक अच्छा सा मकान दिला देजी, विश्वामित्र जरा सोच में पढ़ गए, कहने लगे, त्र कि अगर कोई देश मांग लेते, तो देने में कठिनाई न होती, खेर मैं वचन हार चुका हूँ, तुम्हें मकान दिलाऊंगा, अब देखिए, त्रिशंकु काफी चतुर था, उसने देखा कि विश्वामित्र का मन, उसके प्रती, उसे कुछ देने के लिए इतना लालाई थो गया है, और वो जानता था कि लोहा जब खूब गरम हो जाता है, तभी उस पर प्रहार करना चाहिए, कहते हैं, यूशुट स्ट्राइक विन दाइन इस होट, तो उसने क्या किया, वो बोला, अच्छा साहब, अगर आप प्रसन्न हैं, तो मुझे किसी अच्छे मुहले म एक अच्छा सा मकान दिला दिजिए, उसने अपनी इच्छा प्रकट की, जिस इच्छा को उसने बरसों से अपने मन में दबा कर रखा था, एक अच्छे मुहले में, एक अच्छे मकान में रहने की इच्छा, उसे त्रशंकु ने यहां जाहिर कर दिया, अब ये सुन विश विश्वामित्र सोच में पड़ गए, कहने लगे तुम अगर तुम अगर मकान की जग कोई देश मांग लेते तो मैं मुझे देने में कोई कठिनाई न होती, खेर मैं वचन हार चुका हूँ, तुम्हें मकान दिला कर रहूँगा, अब मैंने वचन जो दे दिया है, अब मेरा ये कर्तव ये बनता है कि मैं अपना वचन निभाओं, वैसे ये वचन बहुत कठिन लगेगा मेरे लिए, क्योंकि शेहर में क्या है, मकानों का बहुत प्रिशंकु बेचारा हिंदी साहित्यतले बेंग्य समराटन अरे पिड़नना, हरिशंकर परसाहीची डे वरुवालरे इंट्रेस्टिंग आइटोलोरी स्टोरी आन, उरी स्कूल मास्टर ने चुट्टि पत्यान, आ स्कूल मास्टर ने जीविदूम अधेहत नागर हो, इस स्टोरी के अधेहं प्लोट्टाइट एड़ितिरिगिन अध हिंदु मित्तोलोजी ले उरु स्टोरी आन, अधुर्यो राजाविंट कदेहान, उरु राजा सत्य वरत्न नमर्ने सूर्य वम्शत्तिर पेट्ट उरु राजा वेरनू, अधेहत नन उरु चर्री आगरहां, अ अधेहां परनू इदु सांथ्यम अल्ला, करना इदु प्रगृदील नेमत्तिन विरुद्धा मालू, आर्यु अंगन शरीर तोडू उडि, उडलोडू उडि, अंगन स्वर्गतिल नूँ पोगार इल्ला, अप्पम वशिष्ट पच्चतिल्ला आनन परनू, अपम पुरिष्टिंड़ मक्कल, शबिक्के वोंडाई, राजा सत्थ्य पुर्गतिन जीविकिनने, कोरे स्कल्स, ब्रूम निगरुष्ट्राय, जीविकल आटान अवरे काणपड़ू अँगनày, अंगने, राजा सत्थ्य पुर्धने, तन्ने, राज्योल निष्टप्यपड़ अधे होरी चाहंडाल नाई, अधे दिनन पेर त्रिशंगू नाई, अगिन अधे हम वन्यत्तिले के पोवग ने अटान। पक्षे इए आग्रहम अधे हम मनसीन माच्ची ला, ओडलोड सुर्गत्ती पोणोंनोंला आग्रहम त्रिशंगू माच्ची ला अगन त्रिशंगू वन्यत्तिल वेच्च विश्वामित्त्र मुनिये कंड मुट्टगें, अधे हत्तोड तन्डे आगरहम प्रगडिप्पीगें जेदू विश्वामित्तर मुनीका अल्लेल तन्ने, वशर्ष्ट मुनियाय मेट्ट वरिवू पुम्पुटिश्ण अंडायर, वरिवू प्रतीद्वंधीते ऑंडायर, अवर दमलों संहर्षंगर्ष होंडायर अदु उन्ड इई चैलंज विश्वामित्र मुणी एट्रडितो अंगने यल्ला मुणी मारे मेल्लां कूटी वेल्ये यागन संगलपिच्छु ओम द्रवंधे राजावर्णा द्रवंधे बाप्र हस्पते द्रवंधे अंड्रक्चा अग्नेच्चा राष्टन्धार अग्यतां द्रवंध। ओुम इंद्रा जयकल सबस्क्राल यद्राे दिन्नयु आदैने मार्स जंद्हेัं सबिस्तु आद्राल जरा जरा सबस्टी वरुदराल प्राण्थने यागों यागंगल्ड बेलतिल इतबसेड बेलतिल त्रिशंगू नेर सोर्गत्तिले एके उयरांदोडन। इदु गंड़ट्ट्ट देवमार काग वेप्रालोई कारण इंगने बोमीन ओल्ड एल्ला मनिशिवी इंगने आगरेईच्च मोल्वोट्ट्ट सोर्गत्तलेके वेलां तोणेंगे अवरके बुथ्थीमूटाव। अधु प्रगर्दीडन नीमत्तिने विरुद्धोवंगण। अंगेने यल्ला देवमारु उत्त्तूडी कूडालोजिन नड़ती देवमाड़ देवनाये इंदर देवन तंड़ शक्ति उन्टु तरिशंगुने तिरिच्च थाडेके तल्ड़ गेवंडाय। पुमीले एत्ताँ अदे अवड थन्य, अपप मिड्ड वेल आई पोई, तरिशंकू, तलक इलाई इकड़न नावरेने, मोळी निंगेन थाडोट्ट्ट वन्न आळु, थाडे एत्ताम पच्चिन इल्ल्ला, पाधी वळील इंगेन तूंगी कड़ुकुन्न, अपप यूसेज आयट्ट पिन्नीड वन्नु, अदे यूसेज आयट्ट वरिदन वरेंबा, तरिशंकू स्वर्गत्तिल आणान वरेंबा, नमड़े आगरहा साधिच्चू इल्ल्या, इंकी साधिचिल्ला नवरेन उप्पो या, तरिशंकू निल्ल सोर्गं किट्टि, आएड गव्मेंट्टी पॉर्म चेंबीडू, नमले तरिशंकू गव्मेंट्ट इन्द वरेंबा, नच्छा एपड़ा, जैच्चो जैच्च एलेक्षिनले, परशे फूल्मेजोर्टी किट्टा आदे, उर्यू गव्मेंट्टी पॉर्म चेयां पच्च्चा तुर अवस्ता, अ आँ उरु मित्तोलजीनरे स्टोरी ने बेसेएदान, हास्य वेंगे समराटाय हरिशंकर परसाई, इकधैल दियरू, तरिशंकू बेचार, हास्य वेंगे नुरेमें रंडूम रंडू केट्ट गरियां, हास्य वेंगे नुरेमें विरूम चिरी आण, अदले प्रत्तेईच अर्थोनुमेंड, नमले उर्याल, पेट्टन, नमले उटती, नाडकन, उटती, पेट्टन, काल, वेदि, वीराम, बोन, वोल, आवंपड़े नमले चिरी क्यार होंड, आद वरे हास्य वेंगे नुरेम्बन, चिरी आण, अप्पन तन्ने, नमले चिंदिक्यां प्रेविप अद्धेहत्तिंडे इए मित्तोलजी, हिंदु मित्तोलजी स्टोरी, विश्वामित्रन वेरी सोर्गंगरे एटेए, अवड त्रिशंगु इप्पिडुन दूगी कड़का नवरन, अप्पा अधु, आ उर्यू सिट्युएशन ने बेसे दान, अद्धेहत्तिंडे इए स् पोगाम हरिशंकर परसाइड त्रिशंकु बेचारा इनन स्टोरी लेगे किसी शहर के एक गंदे मुहले के एक छोटे से कच्ची मकान में एक आदमी रहता था उसका नाम त्रिशंकु था, वह एक स्कूल में पढ़ाता था तो यह है कहानी का नायक हमारा त्रिशंकु वो एक गंदे मुहले में एक छोटे से कच्चे मकान में रहता था उसका नाम त्रिशंकु था और वो एक स्कूल मास्टर था गंदे महले में रहता था ये आपको ध्यान में रखना है और छोटे से कच्चे मकान में रहता था यों त्रशंकू को लगभग हर चीज से असंतोश था पर सबसे अधिक शिकायत अपने मकान से थी उसके जीवन की सबसे बड़ी अभिलाशा थी कि मैं अच्छे मुहले में अच्छे मकान में रहूं मकान मालिकों के जो बेटे उसकी स्कूल में पढ़ते थे उन्हें वह बहुत प्यार करता था परीक्षा के मौसम में उन्हें महत्वपोन प्रश्न बताता था और अधिक नंबर भी देता था सोचता था किसी दिन कोई मकान मालिक मुझसे प्रसन्न होकर पुछेगा तुझे क्या चाहिए और मैं कहूंगा एक अच्छा सा मकान अपो उरी स्कूल मास्टर अधिहत्तिन पेर त्रिशंगो अधिहन तामसी कि नदो उरु अलिक्काय उरे तेरिविले उरे चर्री वीटिले अधिहत्तिन सोभाव एंदान लगबग हर चीट से असंतोष था अधिहत्ने पोदुवे जीवधत्तिल इत्तिय सवभागेंगलोड एल्ल्या अधिहत्तने उरे अत्रुप्तिया एरुना सपसेधीक शिकायत अपने मकान सेती तशे इत्चों गूड़दले कम्पलेंट अधिहत्तिने तन्डे वीडिने सम्मधिचा एरुना जीवधत्तिल उरे वेल्या अभिलाशा अधियतन उल्लादु एक अच्छे मोहल्ले में उरु नल्ल उरु तेरिविले अच्छे मकान निरभू इए उर आगरहा एरुना इस्कूल मास्टर न उन्डायर नुले अब यंदान त्रिशंकू उरु स्कूल मास्टर उरु वल्लर अजिक्क बिडिच्चू उरु तेरिविले उरु चिर्रीय वीटी तामसीकिनन पोधुवे यल्ला त्रिविले वीटी तामसीकिनोन अधर न देहं देहं इएउम मकान मालिकों के जो बेटे उसके स्कूल में पड़ते थे उन्हें बहौत प्यार करते थे विल्ली विल्ली पणकार्ण मक्कलु पिन्न वीड हौसोनस इन्न मक्कलक स्कूली पडिकिम्पम् त्रिशंकु परतेग शर्द्धीकि वेरुनौ। अवरे कूड़ुदली स्नेहीकि वेरुनौ। परीक्षाके मोसम्मे उन्हे महत्तोपून प्रश्न बताता था। एक्साम टाईमेरिम्पम् इम्पोर्टन्न चुश्टिन्स इन्दक्के आनननलगु आ कुट्टिकल को मात्र मायेट्ट। अवरे मात्रन तरंचि विडिच्चे परण्योड़ुद क्योड़ुदुद क्योड़ुदु primo इदल्ला एंदना चेहिनन दी अध्याबगें? किसी दिन कोई मकान मालीक मुझसे प्रसन्न होकर पूचेगा तुझे क्या चाहिये। एननंगिल्युम् इदल्धे माधाबिदाकरंदे अर्यियें? अवर संधुष्टराई एन्नोड़ वन्द चोयिकिन? निंगाके एंदवேन? निंगलेंड मगलें जेईपीच्च्चू? निंगाके एंदवேन? अपपन ज्यान एंदवेश्यू? इकच्छासा मकान? इवर आग कंट्रोलर विश्वामित्र थे। विश्वामित्र मकानों के किराये पर नियंदरन रखते थे और खाली मकान किरायदारों को देते थे। विश्वामित्र का लड़का त्रशंकु की कख्शा में पड़ता था और त्रशंकु भी उसे बहुत प्यार करता था। लड़का पढ़ाई में बहुत कमजोर था और विश्वामित्र ने उससे कह दिया था कि पुस्तकें समभाल कर रखना, अगले साल यही काम आएंगी। पर्त्रशंकुने उसे कुछ ऐसे प्रश्ण बताये और बाद में कुछ इस्तर उसके नंबर भरवाये कि वह पास हो गया पादे टाउनल उर्य। रेंट कंट्रोलर आ यूएवनुव विश्वामित्र चंत्रन रखनान वाच्या कंट्रोल एगा और खाली मकान किरायदारोंको देते थे उल्डिने वीड़गल उल्डिने विरिम्प अदु टेनेंस ने कुड़कन्न जोलिया रिन्न विश्वामित्र नंड़ु अपप विश्वामित्र नंड़ु अगनुं त्रिशंकु उन्ड क्लांसिल पड़िकी नंड़यरु और त्रिशंकु उसे बहुत प्यार करता था त्रिशंकु नरियां इकुट्टी डच्चन विश्वामित्र नाणनुं विश्वामित्र नाणी टाउनल रेंट कंट्रोलर नुं अदुण अदेह मल्लरे रिगन स्नेही क्यो एरनी कुट्ट पर त्रिशंकु ने उसे कुछ ऐसे प्रश्ण बताए और बादमे कुछ इस्तर उसके नंबर भरवाये कि वह पास ओडिया परशे इद अर्गेट्टो उडित त्रिशंकु एंद जेदू एक्सामने करच्चु कोस्चिन्स नेरते परनी उड़त्तु इविश्वामित्र नमागनें अधु वोल माक्सम कुड़े वारिकोरी इटोड़त्तु अंगने आकुट्टी पासाई विश्वामित्र बहुद प्रसन्न हुए विश्वामित्र बहुत प्रसन्न हुए एक दिन जब त्रशंकु लड़के के पास होने की मिठाई था रहा था तब वे बोले त्रशंकु मास्टर मैं तुमसे बहुत खुश हूँ मैं तुम्हारे लिए कुछ करना चाता हूँ बोलो तुम्हें क्या चाहिए त्रशंकु इसी शंका वर्षों से इंतजार कर रहा था उसकी आँखों में कितने ही मकान जूल गए पर उसने उतावली नहीं की बड़े धीरत से बोला साहर मैंने ऐसा क्या किया है जिसका बदला चाहूं मैंने तो अपना कर्तव्य किया है आप सारे शहर के लोगों को रहने के लिए मकान देते हैं और आपका ही लड़का पास न होता तो शहर के लिए बड़ी शरम की बात होती मैंने तो एक नागरिक के नाते अपना कर्तव्य किया है मुझे आपके एक रुपा के सिवा और कुछ नहीं चाहिए इसी शन का वर्षों से इंतजार कर रहा था नोकि इए उरी वाक्यम इए उरी चोद्यम एदंगिल उरी मादा विदा चोईकिवन उल्लद इदंगिल उरी पुण्डण मेरी मोहान उसकी आँखों में कितने ही मकान जूल गये पेट्ट नायड़ कण्मोंगिल कोरेए नल्ल नल्ल वीड़ुगल डदरुश्यू इंगिल रोटेट जेदू पर उसने उत्ताविली नहीं की पशेहल बुद्धिमान एरन्नू एड़त चाड़ी बड़े धीरच से वह बोला वळल्लरे नॉर्मल एट परण्यू साह मैने ऐसा क्या किया है जिसका बदला चाहूं अईयो सारे जान एंद चेहल आप्ष्यापगनान जांपड़ बिच्चू आप सारे शहर के लोगों को रहने के लिए मकान देते हैं और आपका ही लड़का पास न होता तो शहर के लिए बड़ी शरम की बात होगी सार एल्ला ए टाउनले एल्ला वरकुम वीड़ उड़कन रेंट कंट्रोलर राण। सार नमगन पास आईल्लेंगी नाड़न ननान केडान। मैने तो एक नागरिक्के नाते अपना कर्तविय किया है। अप्पोर सिटिसन एननन नलेक्के ज्यान एंट उत्तरवातन चेदु अत्तर योळों। मुझे आपकी क्रिप्पा के सिवा और कुच्छ नहीं चाईए। नक्ते वल्ल्लारे बुद्धिवोरं परें। सार नंड विर क्रवे वंडायल मदेंदे। शे वल्लरे बुद्धिवोर्वं वल्लरे विने तोड़ उड़ी उन्न अर्यात मटली इंगने मर्वडी परें। इन शब्दों से विश्वामित्र का हरदय और चोड़ा हो गया। वे त्रशंकु पर दया करने के लिए बहुत लालाई थोटे। बोले नहीं त्रशंकु तुम कुछ मांग लो तुम्हारा मुझ पर रन है। बालक का एक पिता जन्म दाता है और दूसरा विद्या देने वाला। तुमने लड़के को पढ़ाई लिखाई के सिवा यह अमूल्य विद्या भी सिखाई है कि आयोग्य होकर भी सफलता कैसे प्राक्त करने चाहिए। तुम्हारा दर्जा मुझ से भी उंचा है। बोलो तुम्हें क्या चाहिए। अग्दों से विश्वामित्र का हुर्दय ओर चोडा होगे। अहां इदके ट्ट विश्वामित्र नंग मनसंग आलिन्य करनम प्रदिफलम इच्छी कातोर अध्या बगन। अग्दों यंदंगिलन त्रिशंकूने चेहिदे मदियावन विश्वामित्र नंड मनसुवंग परणे। वे त्रिशंकू पर दया करनेके लिए बहुत लालाई थोटे। लालाई तन्यचा वळ्ल्लर अधिगा आगामश्या। त्रिशंकूने एन्थंकिन चेहनों वोल्लर वल्लर अधिगम मोहम। बोले। नहीं त्रिशंकू तुम्कुछ मांगलू। तुमारा मुझपर रुन है। इनके कडपाड उन्टू, रुन्णन चा कडपाडू, इनके आ कडपाड तुगरुकण, इनके कडपाड तुगरुकावे, इनके रुसमाधान गिटोला, तुम्कुछ मांगलू। बालक का एक पिता जन्मदाता है, और दोसरा विद्या देने वाला। नोको कुट्टि गल्ड ओर अच्चन जन्मदाता, जन्मंग उन्पी जान अच्चन आउनों। पशे अर्व कुटतदारान अध्यावगनान विद्या देने वाला। और तुम्ने लड़के को पडाय लिखाई के सिवा, यह अमूल्य विद्या भी सिखाई है, कि अयोग्य होकर भी सफल्ता कैसे प्राथ करने चाई। अगंतोर विद्या परन्योड तालान तांगल, तुम्हारा दर्जा मुच्सोे भी उन्चाई, अदु अन्य तांगलन स्थानम, जन्मदादा वेन्ना नलेकके, अच्चनन नलेके, इन्ने कालों यरने आन तांगलन स्थानम, बोलो तुम्हे क्या चाई, परयू, एंद वे प्रसन्न हैं तो मुझे किसी अच्छे मुहल्ले में एक अच्छा सा मकान दिलादीजुँँँँँगें जिनमांग कर दी इदर व्रें डिफिकल्ट राग्रवाई पोल मकानों का बेहद अभाव है इर टाउनले ईपं का वीडगर व्रें शोटे जान, बेहद अभाव है व्रें इदिगम शोटे जान, तुम मकान की जग अगर कोई देश मांग लेते तो देने में कड़िनाई न होती वीडिने वगर ओरी राजिन्दने वेणां नोर्णेरने यां पेट्ट नोपीछ तरह रहे रहें तुशे इटाउनले इपम वीडे ये इल्ला, वीडो ओरी विल्ला खेर मैं वचन हार चुका हूँ, तुम्हे मकान दिलाओंगा तुशे यां वाक तन्न होई, ज्यानद उडिनी येदले पिन्मारत दिल्ला तुशे इए उर आगरहम वल्लाता दिफिकल्ट आगरह आई पोई येदने इक नालिम वाक तन्न स्रीके ज्यानद नोका विश्वामित्र ने टेबल की दराज से एक डायरी निकाली और उसके पन्ने पलटने लगे एक प्रिष्ट पर आकर रुके और फोन लगाया हलो, इंद्र जी हैं क्या? मैं विश्वामित्र बोल रहा हूँ नमस्कार, जी हाँ, आपकी कृपा है, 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 देखिए मैंने एक खास कारण से आपको कश्ट दिया है आपके पास कोई मकान खाली है क्या? अच्छा, मेरे एक अपने आदमी है, हाँ, भले आदमी है तो उन्हें भेज़ दूँ, शाम तक, अच्छा, अच्छा, धन्यवाद तो इस प्रकार देखे, विश्वामित्र ने टेबल से एक डैरी निकाली तो जाहिर है, वो फोन नमबर वाली डैरी है तई पढ़ने पलटने लगे, और एक प्रिष्ट पर आकर उन्हें इंद्र जी का फोन नमबर मिल गया और उन्हें इंद्र जी को बुलाया और बातों से पता चल जाता है कि उन्होंने इंद्र जी से एक मकान की बात की और अपने आद्मी कहकर त्रिशंकू को वहाँ बेचने की सोच रहे है तो त्रिशंकू के लिए मकान की बात हो रही है, इतना तो हम समझ गए विश्वामित्र ने टेबल की दराज से एक डैरी निकाली और उसके पन्ने पलटने लगे एक प्रिश्ट पर आकर रुके और फोन लगाया हेलो, इंद्र जी हैं क्या? अगने विश्वामित्र टेबल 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 टोरण उरे डैरी एडित अधले फोन नम्बर कंड़ने अधले के डायले एदु इनके मेरे अपने एक आदमी है एंडे सुन्द वेक्ति आनु नल्ला व्यत मनिशनानु भले आदमी है विश्वामितर ने फोन रखा त्रशंकु से कहा लोग तुम्हारा कारिय हो गया शहर के सबसे अच्छे महले में तुम्हारे लिए मकान तय हो गया पास में ही त्रशंकु मास्टर खड़े थे, उनसे कहा लो इंदर जी से बात हो गई, तुम्हारे लिए सबसे अच्छे मुहले में एक मकान तय हो गया। त्रशंकु का चहरा जिसकी एक-एक पंखुडी फोन पर हुई, एक-एक बात से खुलती जा रही थी, अब पूरी तरग खे गया। उसने पुछा यह मकान किस जगह है। अब त्रशंकु जो है जो इतने सालों से एक अच्छे मकान की इच्छा रख रहा था, वो वहीं पास में खड़े थे और इंदर जी और विश्वामित्र की जो फोन पर बात की थो रही थी, उस बात से उनकी क्या था, उनके मन में भी लड़ो फूब रहे थे। उनका चैरा कैसे था? एक एक पंकुडी, एक एक बात से खुलती जा रही थी, मतलब वो इतने प्रसन्न हो रहे थे, इतने सालों से मन में यही इच्छा रखे वे थे, कि एक अच्छे महले में, एक अच्छे मकान में रह सके। और आज उसका सांक्षातकार होने को जा रहा था, और विश्वामित्र और इंद्रजी की बातचीत से ही उसे पता लगया था कि पॉसिटिव आंसर आ रहा है, उसे मकान मिलने की उम्मीद है, और उसकी खुशी उसके चहरे पर साफ जहलक रही थी, उसने पूछा यह मकान कि जगा है, विश्वामित्र ने फोन रखा, त्रशंकु से कहा, अंगे ने इस संभाशनां गडिने विश्वामित्र ने फोन वेच्चे त्रशंक्योड कारियम बरें, लोग तुमारा कारिय हो गया, मी आगरे जगारियम नाडमों, शेहर के सबसे अच्छे मुहल्ले में तु नल्ला रसिडेंशिर एरिया इलिए लिए उन्हकोरी वीड रडिया आयट्वे, त्रशंकु का चैरा, जिसकी एक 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 पंखुडी, फोन पर्वी, एक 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 बात्से खुल्ती जारही थी, अप्पूरी तर खिल्गे, नमले पुष्पम, पुष्पत्तिंटे उरो एदल एगने विगसी कीने खुले, पंखुडी नमें पुष्पत्तिंटे एदल, एगने आनो उरो उरो चरगल इंग विटरत्ते पुष्पत्तिंटे उरो, पुष्पत्तिंटे पेट्चल्स, एए फोन सम्भाष्णां केत्ट्टि, अडधथ निके इन्नध तिरिषंकु मास्ट विश्वामित्र ने कहा, अपने शहर के सबसे सुन्दर मुहले में, सुर्गपुरी में, जिसे सिविल लाइन्स भी कहते हैं, वहां इंद्रदेव नामक एक सच्चन के कई मकान हैं। इंद्रदेव पहले लोक कर्म विभाग में इंजिनियर थे, और राष्टर नुर्मान का काम उन्होंने इतनी दिल्चस्पी से किया, कि रिटायर होते होते उनके अपने भी 15-20 मकान हो गए। ये सब किराय पर चल रहे हैं। इनहीं में से एक मकान का एक हिस्सा तुहें मैंने दिला दिया। अपूशने पर विश्वामित्र जी ने कहां कि ये मकान किसका है, कहां है, ये मकान स्वर्गपुरी में है, और ये किसका है, ये इंद्रदेव का है, इस स्वर्गपुरी को सिविल लाइन्स भी कहते हैं, और इंद्रदेव पहले कहां काम करते थे, लोक कर्म विभाग में, Public Works Division, PWD जो हम कहते हैं, वहां के इंजिनियर थे और वे राष्ट नर्मान का काम इतनी दिल्चस्पी से करते थे कि रिटायर होते होते उनके अपने 15-20 मकान हो गए तो ये हासी वेंग के समनाट हरिशंकर परसाईजी, PWD के उन इंजिनियर्स पर उनका इशारा है, जो नौकरी करते हैं सरकार के लिए, जो पैसा कमाते हैं अपने लिए, तभी तो सरकार का नर्मान कारिय करते करते, उनका अपना 15-20 मकान हो गया तो परसाईजी लिखते ही, अपना वियंग के लिखते ही इसलिए हैं, तो इस प्रकार की जो प्रिष्टाचार है समाज में, जो इंजिनियर्स हैं, जो सरकार का काम करते हैं, और तंखा पाते हैं सरकार से, लेकिन वहां घोटाला करके अपना पैसा कमाते हैं तो यहाँ विश्वामित्रजी ने तुशंकू से कहा कि शहर के सबसे सुन्दर मुहले में जिसे स्वर्गपुरी कहा जाता है और सिविल लाइन्स भी कहा जाता है वहाँ एक सज्जन है सज्जन कहा देखो ऐसे वेक्ति को सज्जन कहा जो पैसा हड़कर अपना मकान बनाता हो यही वियंग है उनका जो एक सज्जन है उनका नाम इंद्र है इंद्रदेव है और यह पहले पीजबलूडी में काम करते थी इंजिनियर थे राष्ट नर्मान का काम में लगे हुए थे और वो काम उन्होंने इतनी दिल्चस्पी से किया कि रिटैर होते होते उनके अपने भी 15-20 मकान हो गए और यह 15-20 मकान सभी किराय पर चल रहे हैं रेंट आउट किया हुआ है उनमें से एक मकान का हिस्सा मैंने तुम्हे दिला दिया है विश्वमित्र ने कहा अपने शहर के सबसे सुन्दर मुहले में नमडर टाउनले तुनले एरिया इले उसे क्या कहते हैं स्वर्गपुरी, स्वर्गपुरी न परई मलंगिल सिविल लाइन्स नूम परई अवड़े इंद्रदेव नामके सज्जन के कई मकान है उड़े वेल्लिय जेंट्रिमान उन्डु इद नल्ल सज्जन सज्जन वचा दुर्जन टो उपसिट्च नल्ल मन्शन आथ्थे हैं इंद्रदेव पहले लोक कर्म विभाग में इंजिनियर थे अधियार आवरनों पीडब्लुडी सेक्षन लें इंजिनियर आवरनों और राष्ट मिर्मान का काम उन्ने होने इतनी दिल चस्पी से किया कि रिटायर होते होते उनके अपने भी पंदर बीस मकान होगै अधिया इंद्रदेव सर्थारंड़ स्वीगरेच्चि कंस्रक्षन नड़ते हैं अधिल आजिमधी नड़त्ती सोंधमायट्र वत्तवनेंजी वीडुगल सोंधमाख्योर वेक्तियानु अंगन्तोर वेक्तियान विश्वामित्रन सज्जन एन्न विशेशिपीगिनल ये सत किराय पर चल रहे हैं इन्ही मेसे एक मकान का एक हिसा तुमें मैने दिलादिया पी पत्तवनेंजी वीडुगल वाडकी नड़कनल अधिले ओर्यु वीडु आन्निनक ज्यान अलोटेवे पहला प्रश्न जो त्रिशंकू ने उठाया वह था किराया विश्वमित्र ने कहा उसकी जिंता मत करो मैं सब बातें कर लूँगा तुम तो शाम को इंद्र जी के पास पहुँच जाओ और जो मकान वे बताएं उसमें डेरा डाल दो आज 31 तारीक है यहां मकान आज ही खाली कर दो वरना कल मकान मालिक एक माप का किराया रखा लेगा तुम तो सामान लेकर चले जाओ अब देखे सभी चीजें जल्दी जल्दी होने लगी तुर शंकू ने शंका उठाई कि किराया कितना होगा रेंट मतलब कि सिविल लाइन्स में अगर मकान है सुर्गपुरी में हाई रेंट भी काफी होगा और उतनी ओकाद तो एक स्कूल मास्टर की है नहीं लेकिन विश्वामित्र क्या कहते हैं उस बात की चिंता ही मत करो तो तुम बस अपना सामान उठाओ क्योंकि आज 31 है महिने का आखी तारीक है 31 तारीक है अब एक दिन और इस पुराणे मकान में रुख गए तो अगले महिने का भाड़ा भी देना पड़ेगा तो इसलिए विश्वामित्र ने सुझाव दिया कि तुम रेंट की चिंता मत करो मैं बात करलूंगा इंद्रजी से तुम ऐसा करो अपना सामान उठाओ और चल पड़ो सिविल लाइन्स की ओर और जिस मकान को इंद्रदेव एलोट करेंगे उसमें अपना डेरा डाल दो पहला प्रश्ण जो तृष्वामित्र ने कहा उसकी चिंता मत करो मैं सब बातें करलूंगा आर रेंट ने पत्ति ओवर तुम मास्टर वेश्मिकेंडा या नेलना समसा रिक्यां तुम शाम को इंद्रजी के पास पहुँच जाओ और जो मकान वे बताएं उसमें डेरा डाल दो अज 31 स्तारीक है यह मकान आज ही खाली करडों वरना कल मकान मालीक एक माख किराया रखा लेगा तुम तो सामान लेकर चले जाओ अब इप्प तामसी के में इविडिले इन्नो नुपतन नांदी आण मासा अवसान वान अब इन्नो उडियने आमालल दाल उडिदो सोंगड इपड़ तामसी चा आड़ता मासत वाडगेंगोड पुड़केंडिवेरी त्रशंकु दुविधा में पढ़ गया स्वर्गपुरी या सिविल लाइन्स की दुनिआ ही दूसरी थी वहां के निवासी कितने भिन्ण प्रकार के थे त्रशंकु उन्हे प्रशंसा और भय से देखता था उसने वहां रहने की कलपना कई बार की थी और उसे सुख का अनुभव हुआ था पर अब जब वहां रहने का मौका आ गया तब उसका मन आगा पीछा करने लगा सोचने लगा मैं वहां कैसे रहूंगा वे लोग मुझे वहां रहने भी कैसे देंगे अब देखें ये त्रिशंग को मन में इतना ख्वाब देखता था कि एक अच्छे रेसिदेंशल एरिया में रहे और आज जब उसका जो ख्वाब है वो सच में बदलने जा रहा है तो उसका मन शंगाओं से घिर जाता है उसे डर लगने लगता है वो दुविधा में पढ़ जाता है स्वर्गपुरी या सिविल लाइन्स की दुनिया दूसरी थी उसे पता है काफी हाईली पौश एरिया था वो वहाँ के निवासी भिन प्रकार के मालूम होते थे ऐसा लगता है जैसे कोई और ग्रह से आए हो त्रशंक उन्हें प्रशंसा और भय से देखता था त्रशंक मन में उनके जैसे जिन्दगी देख कर काफी एक्साइटट होते थे लेकिन उनके मन में भय भी था उसने वहां रहने की कल्पना कई बार की थी और उसे उस सुख का अनुभोवी हुआ था लेकिन क्या है वो काल्पनिक सुख है अब जब वहां रहने का मौका आ गया तब उसका मन आगा पीछा करने लगा मन का आगा पीछा करना मतलब मन एक तरफ कहता है जाओ तुम महाँ जाकर रहो दुसी तरफ मन पीछे की और खीशता है कि मत जाओ वहाँ तो अलग किसम के लोग रहते हैं तुम्हें कोई accept करेगा ही नहीं सोचने लगा मैं वहाँ कैसे रहूंगा वह लोग मुझे वहाँ रहने कैसे देंगे मैं वहाँ नहीं रह सकता ऐसा तुम्हें को सोचने लगा तुम्हें को दुविधा में पड़ गया तुम्हें को आग कन्फूशन लाई स्वर्ग पुरी या सिविल लाइन्स की दुनिया ही दूसरी थी वहाँ के निवासी कितने भिन्न प्रकार के थे इस्वर्ग पुरी शिविल लाइन्स नकर अवर तामसीकिनन रसिदेंस सत्योरी वेयरे लेवल आन। अवरे इंगे दूरें वल्लरे भयभक्ति ओडे आन तुम्हें को कंडि दुम्हें उसने वहा रहने की कल्पना कई बार की थी अपोरू पहोपेट्ट शम्बलंगोरवोल्ल वरू स्कूल मास्टर न मनसील वल्लरे अरिगम कोदी अर्मी इंगें तोरू रसिदेंशले अरियाले तामसीकिनोन पक्षे जब मोका आगया तब उसका मन आगा पीच्छा करने लगा इप्पा आ स्वप्णम वर्षंगायो कुण्द नाड़ना स्वप्णा याधार्तियम आगा बोल्याले अप्रतीकना अधियातने मनसी चान जाड़ां तोड़ंगी आगा पीच्छा करना चान जाड़गा नच्या मनसी वेणों वेंड़ेओ एननलोरी चिन्दा सोचने लगा मैं वहां कैसे रभूंगा वेलोग मुझे वहां रहनेबी कैसे देंगी त्रशंको जिन्दी के आन तोड़ांगी यह ज्यान एंगे आवर अड़के वोई ताम सेगी नुझे अवर अलेलो आवर अवर इन्ने एस सब्की यह इल्या ज्यान एंदी कोलोम एंदी दारी द्रियों पड़िचे ज्यान आ जिन्दा कूपतन देड़ेगे अवर वेर टाइप आल कारानों उसने डरते डरते कहा साहब वहां तो और तरह के लोग रहते हैं वह जाती ही दूसरी है वे मुझे अपने बीच कैसे रहने देंगे उसने डरते डरते कहा साहब वहां तो और तरह के लोग रहते हैं वह जाती ही दूसरी है वे मुझे अपने बीच कैसे रहने देंगे विश्वामित्र बोले तुम कैसी नासमजी की बात करते हो तरशंकू वहां मकान मिलना बड़े सौभागी की बात है और तुम उसी सौभाग्य को ठुकरा रहे हो तुम डरो मत बे खटके चले जाओ मैंने कह दिया है तो इंद्र जी तुमें हाथ जोड कर मकान देंगे अब तरशंकू ने अपना डर विश्वामित्र के सामने जाहिर किया उसने डरते डरते कहा साहब वहां तो कुछ और ही तरक के लोग रहते हैं, कुछ अलग तरक के किस्म के लोग रहते हैं, वो जाती ही दूसरी है, मुझे नहीं लगता वो मलिशे जाती है, मतलब वो कोई और जाती है, वे मुझे अपने बीच कैसे रहने देंगे, इस पर विश इसे नासमझी की बात करते हो ये क्या नासमझी की बात कर रहे हो बेवकुफी कह रहे हो वहां माकान मिलना बड़े सवभागी की बात है अरे वहां माकान मिलना बहुत लख की बात है और तुम उसी सवभागी को ठुकरा रहे हो तो तुम आए हुए सवभागी को ठुकरा रहे हो. देखो तुम डरो मत बेखटके चले जाओ बिना किसी शंटाके चले जाओ मैंने कह दिया है तो इंद्र जी तुमें हात जोड कर मकान देंगे मैंने कहा है मैं विश्वामित्र हूँ, मैं रेंट कंट्रोलर हूँ मैंने कहा है तो मेरे पवर के हिसाब से किंद्र जी ने तुम्हें मकान दिया है और वो हाथ जोड कर तुम्हें एसेप्ट करेंगे तुम्हें कोई जिन्ता की कोई बात नहीं है तुम्हें ये सब जो कर रहे हो वो नासमची है तुम्हारे मन में जो शंका है वो पूरे नासमची है मिले हुए विश्वामित्र बोले तुम कैसी नासमची की बात करते हो त्रशंगु वहां मकान मिलना बड़े सवभागी की बात है और तुम उसी सवभागी को ठुकरा रहे हो एंद पोटतराने त्रशंगु नासमची एंद विवरे विलाईमा इत्रे नलोई सवभागी मन जरनु और थुकराना पुरंगालू उन्ट अडिच्चि माच्चिगा नल्लोई आईशरी मन दा नल्लोई सवभागी मन दानु आ सिविल लाईम्स लोई वीदु इटानु अच्छा विल्य भागी वानु अन्नट तुम डरोमत नी पेडिकेंटा आरी विल्या बेग खटके चले जाओ ओर यत्ताड सोईल आदी धाईरि वैट पोग। मैने कह दिया है तो इंद्र जी तुम्हें हाथ जोड कर मगान देंगे नोकु ज्याना न परण ज़िदु ज्याना न रकमेंदेदेदु अपन ज्यान रकमेंदेदेदु गार्नम इंद्र नंदे यूं रंड गईयूं मुझे नजने कैसा लग रहा है मुझे लगता है वहां हम केवल मन से रह सकते हैं सद देह रहने जाएंगे तो वे लोग स्वीकार नहीं करेंगे उसकी मन की शंका खतर नहीं होती इंद्र विश्वामित्र के कहने पर भी वो समझ नहीं पाता है वो ड़ते ड़ते कहने लगा कि साहब मुझे नजने कैसा लगरा है मेरा मन नजने क्यों बहुत शंकित हो रहा है मुझे लगता है वहां हम केवल मन से रह सकते हैं हम अपने मन से शायद इस सिविल लाइंस में रह सकते हैं लेकिन सदेह शरीर सहित रहने जाएंगे तो वे लोग स्विकार नहीं करेंगे ऐसा मेरा मन कहता है तो जो उसके मन में शंका उत्पन हुई तुर शंकु ने उसे विश्वामित्र से कह डाला तो का मन फिर भी आगे नहीं बड़ा उसने बड़ी दीनता से कहा साहब मुझे न जाने कैसा लग रहा है मुझे लगता है वहाँ हम केवल मन से रह सकते हैं सदेह रहने जाएंगे तो वे लोग स्विकार नहीं करेंगे त्रशंगो परहाएंगे थ्रुषणको परहाएंगे फुटैने बड़ी दीनता से कहा साहब मुझे ना जाने कैसा लग रहाएंगे एनिकी तोनन्नों हम केवल वहां मन्से रह सक्ते हैं न्यांगल मनस कुण्ट आगरेक्यां पत्चिवर एरिया मात्र मानवर आ सिबिल लाइन्स न वर्ण्याल नंगको मनसोंट आगरेक्यां सदेहर हेने जाएंगे तो वेलोग स्विकार नहीं करेंगे इस शरीरोंवाय टमोट वोवानंगिल इनिकी तोनन इल्ला अवर नमले स्विकिरीग्यों अगर नमले फस्ट वीडियो इले नमले इरिंदे बैग्राउंड कंडलो इप्पावराणिक कथेएले त्रिशंकु आगरेच्य दन्दान सशरीरम स्वर्गत्ती पोई जीविकनोँ आनौ इबड़त्त हरिशंक परसाइड त्रिशंकु आगरेच्य चीचे नोपोई जीविकनोँ आनौ विश्वामित्र का अभिमान जाग उठा त्रिशंकु उनकी शक्ती पर अविश्वास कर राथा वे उठकर खड़े हो गए उनका तेज जागरत हो गया बोले त्रिशंकु मैं विश्वामित्र हूँ रेंट कंट्रोलर मेरी बात कोई मकान मालिक नहीं डाल सकता मेरी भी 20 साल की सर्वीस है यह कुछ कम तपस्या नहीं है मैं तुम्हें सुर्गपुरी में बसाओंगा मेरा वचन खाली नहीं जा सकता जाओ शाम तक इंद्रजी के पास पहुँझ जाना अब देखो विश्वामित्र का अभिमान जाग उठा उन्हें क्या लगा कि यह तुम्हें को शायद विश्वास नहीं हो रहा है मेरे पावर पर अरे मैंने कह दिया तो इंद्रजी उसे मकान दे देंगे सुर्गपुरी में ही देंगे सबसे अच्छे रसेंशल एरिया में मिल रहा है और ये मास्टर जो है ये शंका कर रहा है तो उनकी जो क्या है उन्हें लगा कि तृषंकू उनकी शक्ति पर विश्वास कर रहा है वे उठकर खड़े हो गए और इंक्तम गुस्षे से उनका तेज जागरत हो गया और बोलने लगे त्रशंकू मैं विश्वामित्र हूँ, रेंट कंट्रोलर, देखो मैं कोई एरागेरा देखती नहीं हूँ, मैं रेंट कंट्रोलर हूँ, मेरी बात कोई मकान मालिक नहीं डाल सकता, मैंने जो कह दिया, वो कोई मकान मालिक नहीं डाल सकता, ना नहीं कह सकता मेरी भी 20 साल की सर्वीस है मैं यूगी नहीं हुआ हूँ मैंने 20 साल की तपस्या की है सर्वीस में 20 साल से हूँ मैं तुम्हें सुर्गपुरी में बसाओंगा मेरा वचन खाली नहीं जा सकता देपो मैंने वचन दे दिया है तो अब मेरा ये कर्टव्य बनता है कि मैं तुम्हें सुर्गपुरी में ही बसाओंगा जाओ शाम तक इंद्रची के पास बिश्वामित्र का भिमान जाग उठा विश्वामित्र नंग देश्य मन आज़े अयाड इगो हर्ट आई त्रिशंकु उनकी शक्ती पर विश्वास कर रहा था विश्वामित्र नंग याक एंदे पावर आर्याम आया तोंडानो अदो एंदे पावर ने डवटे इनोंडानो वे उटकर खड़े होगे उनका तेज जागरत होगे अदे अधना आख देश्य मन चाड़ एंदेटु त्रिशंकु मैं विश्वामित्र हुँ रेंट कंट्रोलर एननट्ट वलरे आवेशत्तोड देश्य तोड़ परनू त्रिशंकु नोक एंड़ेट्त कळिगेल्ले ना नाराना रेंट कंट्रोलर आना मेरी बात कोई मकान मालीक नहीं डाल सकता न्याम परहें नदना अप्रम ओरी हाउस होनर अरन्नों इदर काम बट्टतिल्ला मेरी भी 20 साल की सर्वीस है यानु वर्धों नुवल्ले इनकिम बत्तिरोद वर्षत सर्वीस होंड़ु यह कुछ कम तपस्या नहीं है मैं तुम्हे स्वर्ग पुरी में बसाओंगा पुरु रेंट कंट्रोल रदन नलेकि न्यानुम इंदरने पोल तन्न पावर्फुलान पी पावरानिग क कदेल रिशी विश्वामित्र नूँ अधे पोले आरन। इंदर देवन उप्पम तट्टेच्चि निक्किनन ओर्यु आहम भावं विश्वामित्र मुनिके उन्ना इरुन। इंदरन देवन आणंगिल एंदे मंत्रंगलूं सित्थीक्यूं देवम्मारें तोपिक्यान उल्ला कळिवामित्रन तर्द्वीर नदु मेरा वचन खाली नहीं जा सकता जाओ शाम तक इंदर जी के पास पहुँच जाला। त्रशंकूने शाम को एक ठेले पर सामान लदवाया और सिविल लाइन्स की राह पकड़ी इंदर जी के बंगले पर पहुँचा। इंदर जी बंगीचे में आराम कुर्सी पर लुड़के हुए माली को हिदायतें दे रहे थे। त्रशंकूने ठेला सड़क पर खड़ा किया और इंदर के सामने जाकर खड़ा हो गया। नमस्का साहब। क्या काम है अब देखो त्रशंकूने जैसे विश्वामित्र के आग्या के अनुसार एक ठेले गाड़ी में मतलब उसके घर में जाला सामान है ही नहीं एक गरीब मास्टर था स्कूल मास्टर जो भी सामान था जो भी फरनीचर वगेरा था वो एक ठेले में ही भरने लायक था ठेले में भर दिया और उसे लेकर सिविल लाइन्स की और राह पकड़ी। इंद्र जी के बंगले के पास पहुंचे तो क्या देखते हैं इंद्र जी बगीचे में आराम से आराम कुर्सी पर इसी चैर में बैठे हुए इसी चैर में लेटे हुए थे और अपने माली को ओडर कर रहे थे कि ये करो वो करो त्रशंकु ने ठेला सडक पर खड़ा किया और इंद्र के सामने जाकर खड़ा हो गया उसने वहां ठेला खड़ा किया और इंद्र के सामने जाकर हाजिर हो गया और नमस्कार साहब कहा तो इंद्र काफी पाउरफुल विक्ती थी तो उन्होंने खा हम क्या काम है त्रशंकु ने शाम को एक ठेले पर सामान लदवाया और सिविल लाइन्स की राव पक्पकडी, अप्पी इनी द्रिशंकु मास्टरन्न वेर ओप्षिन उन्नूं इल्ला, इल्ला, पेट्ट्टु पोई, अवड इन्दरजी के बंगले पर पॉँचा, विल्ल्य बंगला वोंड़ा इन्दरजी अवड़े इन्दरजी गार्डन लिदन, आराम कुर्सी पर लुड़के वे थे, विल्ल्य चारि गस्से लेगे सुपमायटिंगे ने चारि इननड, माली को हिदायतें दे रहे थे, अव इन्दरजी अवड तात्ति वे चिट्टु, त्रिशंगु कोई इन्दरंड मुंपी निग्यों, नमस्कार साहा, क्या काम है, त्रिशंगु तानडु स्कूल मास्टर आन, तनकु समुवत्तिले, सोत्ति इल्ल्यंगिलुम् तनिक्वेरु वेले नेले उन्दु, एन्न धार अन्न एले एम्मोट चेल्दु आन, इन्दरं दड़तेगी, अधु मात्रम अल्ल्ला, एन्ने रकमेंटीर दारान, रेंट कंट्रूल आन, विश्वामित्परन, अधिहम्वलरे पावर्फुल आन, एल्ल्ना हाउसोन आसुम् इरेंट कंट्रोलर परना निसेचान, कारियंग अधिश्वामित्परन, विश्वामित्र, रेंट कंट्रोलर ने, त्रशंकु के लिए एक घर अलोट किया है, और त्रशंकु अपना सारा सामान, एक थेले में लाद करेंगी, कहां पहुचे हैं, इंद्र के पास पहुचे हैं, इंद्र को उन्हें नमस्कार किया, और जबाब में इंद्र ने जड़ा कुछ भाव नहीं दिया, यूही पूचा क्या काम है, नमस्कार की जबाब में हूँ पाकर त्रशंकु का माथा घरम हुआ, अपनी गरच जान वह सह उसे लगा जैसे वह किसी के द्वार पर भीक मांगने खड़ा है और घर में से आवाज आ रही है कि आगे बढ़ो। नमस्कार के जबाब में नमस्कार ना देकर जब केवल हूं कहते हैं तो त्रशंकू को लगता है मनों किसी के घर में भीक मांगने गया हो और घर वाले कह रहे हो जाओ जाओ यहां कुछ नहीं है आगे बढ़ो। अब उसकी जरुवत थी एक अच्छे मकान की जरुवत तो इसलिए उसने अपने मन के गुसे को शान्त करते हुए बड़ी विनमरता से कहा आपको विश्वामित्र जी ने मकान के बारे में फोन किया था ना उसी के लिए इंद्र बोले हाँ ठीक है कहा है तुमारे साहब अब इंद्र को क्या लगा ये उस साहब के कोई नौकर होंगे तो इंद्र ने कहा ठीक है ठीक है कहा height है तुमारे साहब कौन साहब त्रशंकु बात समझा नहीं इंद्र ने खीच कर समझाया अरे वही जो मकान में रहेंगे अब इंद्र को भी गुस्सा ने लगा अरे वही साहब जो मेरे मकान में रहने को आ रहे हैं त्रशंकु को जटका लगा वह बोला जी मैं ही रहूंगा अब त्रशंकु को थोड़ी बात समझ में आ गई त्रशंकु को ये समझ में आ गया कि उसे देखकर इंद्र को वो एक नौकर के समाल लग रहा है उसका हुलिया देखकर, उसकी शकल देखकर उसके फटे हाल जो उसकी हालत है उसे देखकर ऐसा लगता है कि वो तो कोई नौकर होगा इंद्र उठकर बैठ गए आँखे निकाल कर उसे देखा और चिल्ला पड़े तू तू रहेगा मेरे मकान में विश्वामित्र क्या दिन में भी नशाकिये रहते हैं इंद्र को इतना गुसा आया उन्हें विश्वामित्र पर भी गुसा आया क्योंकि विश्वामित्र नहीं इस फटे हाल आदमी को यहां भेजा है इस रेसिदेंशल एरिया में जहां बड़े-बड़े लोग रहते हैं वहां इस फटे हाल बिकारी जैसे दिखने वाले बिकमंगे जैसे दिखने वाले आदमी को भेजा है अब इंद्र को इतना गुसा आया कि वो कहने लगे कि विश्वामित्र को भी क्या हो गया वो क्या दिन में भी नशा करते हैं कि ऐसे लोगों को यहां भेज दिया त्रिशंकु उन्हें साहस बटोरा पुछा क्यों ऐसी क्या अनहोनी हो गई अब त्रिशंकु भी थोड़ा तेवर में आ गये पूशने लगे क्यों ऐसी क्या अनहोनी हो गई मतलब मुझमे क्या कमी है इंद्र ने अपने आप कहा मैं तो समजह था किसी शरीफ आदमी के लिए मकान चाहते हैं अरे मैंने तो समझा था किसी शरीफ आदमी के लिए मकान चाहते हैं, मतलब आदमी की शराफत उसके हुलिये से नजर आती है, वो कैसे बंधन के, उसकी वेश भूशा, उसकी जो फिसिकल अप्यरंस है, यहीं परसाई जी समाज की इस रीती पर प्रहार करते हैं, बेंग्यात् त्रिशंकु एक फटे हाल स्कूल मास्टर है, इसलिए इंद्र इसे एक नौकर के समान मानते हैं, त्रिशंकु ने मकान की आशा छोड़ दी, इससे उसमें ताकत आ गई, वह कड़कर बोला, मैं क्यों नहीं रह सकता, मैं क्या आदमी नहीं हूँ, अब देखिए त्रिशंक प्रिशंकु ने अपने मन की जो इच्छा थी, कि वह एक अच्छी मकान में रहे, अच्छे रसरेंशल एरिया में रहे, वह इच्छा उसने दबा दी, और इस इच्छा के दबाने में उसकी अंदर ताकत आ गई, वह क्यों दब रहा था, वह इंद्र के सामने इसलिए दब रहा था, वो इसलिए इंसल्ट सह रहा था, क्योंकि उसके मन में आग्रह था, अब जब उसने आग्रह को ही हटा दिया, तो अब वो ताकतवर हो गया, वो पूछने लगा, वो भी कड़क कर पूछने लगा, मैं क्यों नहीं रह सकता? मैं क्या आदमी नहीं हूँ? इंदर ने उसे फिर ध्यान से देखा और बोले जो सिर्फ आदमी है वो हाँ नहीं रह सकता अरे वही तो है मुश्किल जो केवल आदमी है वो यहाँ नहीं रह सकता मतलब normal सादा आदमी यहाँ नहीं रह सकते मतलब तրशंकु ने पूजा इंद्र ने कहा, मतलब यह कि तुम यहां रहने के काबिल नहीं हो, मैं देख कर ही आदमी को समझ जाता हूँ इंद्र कहने लगे देखो मैं देख कर ही आदमी को समझ जाता हूँ मुझमें इतनी ताकत है कि मैं एक अप्यरंस देख कर ही एक आदमी की ओकात समझ जाता हूँ तृशंगू की स्कूल मास्टरी जाग उती थी वह बात को पूरी तरह समझ और समझा लेना चाहता था इतने सारे बच्चों को तो पढ़ा चुका था और वो भी कैसे पढ़ाता था जिसमें जीतने की शमता नहीं थी उसे भी जितवा लेता था इतनी काबिल्यत उसमें थी उस स्कूल मास्टर में तो वो पूछता है यहां रहने के लिए क्या काबिल्यत चाहिए मतलब यहां रहन के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए इंद्र ने नाराजी से उसे देखा और कहा भिकमंगे यहां नहीं रह सकते तुम्हारे पास मोटर है transistor set है refrigerator है sofa set है अब इंदर ने यहां रहने की जो qualification है उसके बारे में एक लंबी लिस्ट बता दी इंदर ने कहा देखो यहाँ भिकमंगे नहीं रह सकते यहाँ जो भिकारी वगरा है वो यहाँ नहीं रह सकते जिसके पास motor हो transistor हो, refrigerator हो सोफा सेट हो, ये सब हो, वो यहां रह सकते हैं त्रिशंकु इंद्र जी की रोशपूर्ण छवी देखता रहा इंद्र बोलते गए, बच्चे पब्लिक स्कूल में पढ़ते हैं कि गवारों के स्कूल में कैक्टस के कितने प्रकार जानते हो, किस क्लब में जाते हो अब देखिए जो हाई क्लास लोग करते हैं, अपने बच्चों को पब्लिक स्कूल में बेजते हैं गरीब तो अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में बेजते हैं तो इंद्र बोलने लगे, बच्चे कौन से कॉन्वेंट में पढ़ते हैं बई कौन से पबली स्कूल में पढ़ते हैं कैक्टस के कितने प्रकार जानते हो कैक्टस तो वही शौक के लिए पालता है कैक्टस की कोई उपयोगिता नहीं होती बस कीमती होती है और शौक के लिए पाला जाता है और ये सब शौप के लिए बड़े-बड़े लोग पालते हैं तो किस क्लब में जाते हो गई? जवाब के लिए थोड़ा वक्त देकर इंद्र ने कहा फिर तुमने यहां आने की हिम्मत कैसी की? तो इंद्र कहने लगा रे मैं तो यही सोच रहा हूँ विश्वामित्र तो दिन में नशा करने लगा है और तुम में इतनी हिम्मत कैसे हुई कि इस रेसिदेंशल एरिया में मेरे सामनी आकर घर पूछे तृशंकू ने जरा अकड कर कहा मुझे विश्वामित्र जी ने भेजा है वे रेंट कंट्रोलर हैं उनका ओडर अब तृशंकू भी थोड़े तेवर में आ गए क्याने लगे मुझे रेंट कंट्रोलर विश्वामित्र ने भेजा है और रेंट कंट्रोलर होने के नाते उनका ओडर है ये उनका ओडर का पालन करना तुमारा भी फर्स बनता है चाहे तुम इंद्र हो या और कोई हो इंद्र तपाक से उठखडे हुए एक कंगुली उसकी और ऐसे घुमाते हुए जैसे इससे कलेजा फार दें वे चीखे मुझे विश्वामित्र का डर दिखाता है ऐसे रेंट कंट्रोलर यहां बीसों आ चुके हैं सेकेटरी से कहकर कल ही तबादला करा दूँगा विश्वामित्र का बाप भी तुमें यहां नहीं बसा सकता मेरे मकानों को अनाथाले समझ रखा है अब देखे इंद्र क्या क्या कह जाते हैं इंद्र ने तृशंकू की बहिजती तो की ही उसका इंसल तो किया ही साथ ही विश्वामित्र के बारे में कहते हैं ऐसे रेंट कंट्रोलर यहां बीसों आ चुके हैं ये विश्वामित्र जैसे लोग मेरे पास बीसों आ चुके हैं देखो मैं ऐसा करता हूँ उसका ट्रांसफर करा देता हूँ ता बादला मतलब ट्रांसवर सेकेटरी से कहे कर मैं विश्वामित्र का ही ट्रांसवर करवा देता हूँ तो वो rent controller रहे गा ही नहीं विश्वामित्र का अगर बाग सोचे तो भी तुम यहां नहीं बस सकते मेरे मकानों को क्या अनाथाले समझ रखा है कि कोई भी एरा गैरा गुश जाए विश्वामित्र को जब गाली पड़ गई तब त्रिशंकु ने वहां रुखने का कोई कारण नहीं देखा अब त्रिशंकु ने देखा भई विश्वामित्र के बल पर वो यहां आया है अब यहां इंद्र सोयम विश्वामित्र को गाली दे रहे हैं तो त्रिशंकु वहां से छटपट चल पड़ा उसने ठेला लोटाया और सीधा विश्वामित्र के बंगले पर पहुँचा बोला साहब इंद्र देव ने मुझे भगा दिया कहा कि तुम यहां रहने के लायक नहीं हो उन्होंने आपको भी गालिया दी अब देखे त्रिशंकु ने अपना ठेला गुमाया और वापस पहुँच गया विश्वामित्र के घर और वहां जाकर उन्होंने क्या कहा साहब इंद्र देव ने मुझे भगा दिया है और वो कहते हैं कि मैं वहां रहने लायक नहीं हूँ और इतना ही नहीं आपको भी बहुत सी गालिया दी विश्वामित्र की ब्रकुटी कुटिल हो गए आखें क्रोध से लाल हो थी बोले उस इंद्र के बच्चे की इतनी हिम्मत मैं उसे कल देखूंगा तुम रात कहीं काट लो कल मैं तुम्हें उसका मकान दिलवाऊंगा अब विश्वामित्र भी बहुत गुस्से में आ गए उनका जो आईब्रोस था ब्रकुटी वो सब टेड़ा हो गया गुस्से में कुटिल हो गया आखें क्रोध से लाल हो गई और वो बोलने लगे इंद्र के बच्चे की इतनी हिम्मत मैं उसे कल देख लूँगा तुम एक काम करो आश का तुम कुछ बंदोबस कर लो कल मैं तुम्हें जरूर मकान दिलवाओंगा तृशंक उन्हें हाथ चोड़ कर कहा साहब मैं वहाँ नहीं रहूंगा वे लोग बड़े जंगली हैं मैं उनके बीच में नहीं रहना चाता अब तृशंक उन्हें हाथ जोड़े तृशंक उन्हें कहा साहब मुझे वहाँ नहीं रहना वे लोग बड़े जंगली हैं मतलब कि आदमी का लिहास करना वे नहीं जानते काफी जंगली हैं जंगल में कौन रहता है जानवर और जानवरों को तो किसी की कुछ पड़ी नहीं रहती वैसे ही वहाँ के लोग हैं विश्वामित्र ने अब उसे गुसे से देखा और कहा तुम्हें वहां रहना होगा अब यह तुमारे मकान का सवाल नहीं रहा मेरी प्रतिष्ठा का सवाल बन गया है अब देखो विश्वामित्र काफी गुसे में आ गए बोले नहीं नहीं अब ये मेरा प्रस्टीज इश्यू है अब मैं देखता हूँ तुम कैसे उस रेसिदेंशल एरिया में नहीं रहते तुम्हें वहां रहना होगा देखे पुरानों में भी यही हुआ था तभी तो उसे त्रशंकू स्वर्ग कहा जाता है एक तरफ विश्वामित्र हैं दूसी तरफ इंद्र भगवान थे तो यहां पे वी त्रशंकू मास्टर बीच में फस्ट गए त्रशंकू नहीं कहा साहब अब इस बात को छोड़िए मैं वहां नहीं जाओंगा मैं तो अपने इसी मकान में रहूंगा वह चलने को मुड़ा विश्वामित्र ने कहा मगर वहां कैसे रह सकते हो वह मकान तो मैंने आज दूसरे को अलोट कर दिया त्रशंकू की आँखों के सामने दुनिया थोड़ी देर तक गोल-गोल घुमती रही अब दिखिए त्रशंकू चाता था कि वो अपने पुराने मकान में रहे वो समझ गया था कि उसके जैसे लोगों के लिए वही स्वर्ग है लेकिन क्या वो घर तो विश्वामित्र ने किसी दूसरे को एलोट कर दिया अब त्रशंकू बेचारा बीच में फस गया ना अच्छा मकान मिला ना अपना पुराना मकान वो चलने को मुड़ा विश्वामित्र ने कहा मगर वहां कैसे रह सकते हो वह मकान तो मैंने आज दूसरे को एलोट कर दिया त्रशंकू के आँखों के सामने दुनिया थोड़ी देर तक गोल-गोल घुमती रही वह सडक पर आया और ठेला लेकर एक धर्मशाला की तरफ चल पड़ा तब से त्रशंकू धर्मशाला में पड़ा है अब त्रशंकू क्या करता है? अपना ठेला घुमाता है वो कहीं का न रहा और जो कहीं का नहीं रहता वो धर्मशाला में आश्रय पाते हैं और त्रशंकू तब से धर्मशाला में पड़ा है ये वैसे ही है जैसे पुरानों का त्रशंकू बीच में अटका हुआ है अभी भी अटका हुआ है ऐसा कहा जाता है वो अभी भी स्वर्ग नहीं पहुँच पाया है और नहीं धर्ती पराया है बीच में अटका हुआ है तो यहाँ पे भी परसाई जी व्यंग्य के रूप में यही कहते हैं कि बेचारा स्कूल मास्टर त्रशंकु अभी भी धर्मशाला में पड़ा हुआ है ना अपनी इच्छा के अनुसार एक अच्छे घर में रह पाता है और ना ही वो अपने पुराणे मकान में रह पाता है तो यह थी हरिशंकर परसाई जी की कहानी त्रशंकु बेचारा अब अगले वीडियो में हम हरिशंकर परसाई जी के बारे में डिसकस करेंगे और इस कहानी के बारे में इसमें जो व्यंग है इसके बारे में और of course question answers discussion होगा मतलब जो model question paper है या फिर जो previous year question paper है जो भी हमारा हाथ आएगा हम उस पर विचार विमर्श करेंगे जुड़े रहिए हमसे अपने comments भेजते रहिए comment box में डालिए तभी हम अपने class को interesting और informative और improve कर सकते हैं ओके, thank you अब मल्यालम version के और जाते हैं हिंदी साहित यतले व्यंग्य समराट नर्य पड़ना हरिशंकर परसाइड त्रिशंकु बेचारा यननना कधे आना नमला आसुदी चून दिरनाद अधिन्ट पार्ट वन, पार्ट टू, ओल्रडी अप्लोड़ड आनु, इद लास्ट एंड फाइनल पार्ट आनु नमले कंड़द उर स्कूल मास्टर, सामपतीकं मलरे कोरवोल लोरी स्कूल मास्टर त्रिशंकु तंड स्कूल पढ़िक्या मेरना कुट्टियलकु, पणकार्ड कुट्टियलकु, प्रतीच वीड अक्के वोल्ला मदलाली मार्ड कुट्टियलकु, कूडदल मार्क गोड़ इट्टू उड़कोगे, एन्ध आगरहत्तिल, अवरिल निन्न, एन्नंगिली वोरु नल्ल्ल वी वीड किट्टूम् एन्न प्रदीशेल, अंगने विर अवसरम एरुनू, विश्वामित्रन आ टाउनल रेंट कांट्रोलर आरु अधेयतने मागने पडिक्यान बुद्ध परोगोट आरुनू, पक्षे त्रिशंकु मास्टर अधेयतने जैपिच्च्च्च्च्च्च्च् भिश्वामित्रन वРЕड़ extraordin वीड़ अलोटे데 यедश, अगने त Nur साथनग tablets हेल aunध वेच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् कूल मास्टर आण। साम्पत्ति गमायट अध्यहत्न पोरगोट आई रिक्यां। पशे समुहत्तिल वे नले मेले मोंडाय रुए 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 अध्यावगन एन्न नले केव। पक्षे इवड़े इंदरन वलरे अंगार तोड़ूड याण। नमस्कार की जवाब में हूँ पाकर त्रिशंगू का माथागरम हुआ। माथागरम होना ताले यंग चूडाई। करना अंगान्त वर इंसल्ट त्रिशंगू के कुट्टियत इल्ला। अपनी गरज जान वह सह गया। पिन तंड गरज जान तंड आवश्य माणा दोंड तंड उल्लोरी विल्ली आगरह माणूरी नल्ल वीटिल ताम सीखनोन। अदोंड उन्नूम अर्यात मटिल इसली वो मान गया, सह गया, उसे लगा जैसे वह किसी के द्वार पर भीक मांगन खड़ा है और घर में से आवास आ रही है कि आगे बढ़ो। त्रशंकू ना समयम आ इंसल्ट एंगे न यान तोनियद। त्रशंकू आरडेव वीटले भिक्षय आजी क्यां बोवनू, एननट वीट गार उट्टु मैंड याद आमुनोंट वैवड़ंगों उन्नू इल्ल शांधमायट देश्यम प्रगड़िपी क्या आवे, शांधमायट परें, विश्वामित्रंजी विलिच्चिल्ले एरुनों ओर्य वीडिंट्य कारीतिने, अदु नाण यान वन्नदू, इंदर बोले, हाँ, हाँ, ठीक है, कहा है तुमारे साहब, अपर इंदर वरे, ओके, ये इवड, निंगड़ सारंधी, आराण इवड तामसीकेयामि निगड़त, निंगड़ सारंधी, कहा है, तृष्यंकु बाट समझा नही, तृष्यंकु वीयरिकिंग केंद्ने, इंदर इंद्ने हीبत, इंदर नंगे देश्यमनद वरैं, अरे वही जो मख्कान में इवो वेरा आरी वल्ला इवीड तामसीक्या मन्ना आरान एदा आन इंगड सार। त्रिशंकू को जटका लगा त्रिशंकून अपड़ आन कार्य मन्स लाएद। वह बोला जी मैहीर हुँँगा अयू अद ज्यान दन्या आन इवड तामसीकिन अद। इंद्र उठकर बैठ गए आँखे निकाल कर उसे देखा और चिल्ला पड़े तू तू रहेगा मेरे मकान में विश्वामित्र क्या दिन में भी नशा किये रहते हैं। कोल्ला नी आणो एंद वीटी तामसीकियां पोनन द। इविश्वामित्रन पगल समय तुम लहरी अडिकी वोग। विश्वामित्रन विरु बोधो इल्ले। नी आणो एंद विड तामसीकियां पोननल। तू तू रहेगा मेरे मकान में त्रिशंकुने साहस बटोरा उच् क्या नहोनी हो गई। अब तृषंकु धायरियं समबरिच साहस बटोर कर धायरियं समबरिच वरें। यंद अधान एसी क्या नहोनी हो गई। अत्रमात्रम नडकां पाड़िला ते अंधान इवड नड़न द। इंदर ने अपने आप कहा। मैं तो समझा था किसी शरीफ आ अब तृषंकु नहीं नहीं हो गई। अब तृषंकु नहीं कारी मन्सलाई। इवड तृषंकु नुरीकिलूं समारान पाड़ियं समबरिच वरें। प्रिष्ण कून विरी धायरी वेकर वन्न तर। प्रशंगूने सूशीच नोकेट वरें आदल्ले इवड़त प्रश्णम विरुम् मनिशर्क इवड़तामसिकेन उकत दिल्ला मतलब त्रशंगूने पूछा त्रशंगू इवड़तामसिकेन अर्थवन दान इंद्रने कहा मतलब यह कि तुम यहां रहने के काबिल नहीं हो मैं देख कर ही आदमी को समझ जाता हूँ नार्थम वेर उन्नु अल्ला नी इवड़तामसिकेन योगिन अल्ला यहनी कुरा आलने कंडा लरिया त्रशंगू की स्कूल मास्ट्री जाग उटी थी वह बात को पूरी तर समझ और समझा लेना चाता था त्रशंगू नपा उर्य स्कूल मास्टरं डेया उर्यू उर्य आवेशमन्दू त्रशंगू नटता इंदर इवर्य काली एल देश्य पिट्टू परैं तो यहा रहने केली क्या काबिल्यत चाहिए अप इवड़ तामसिकेन एंद क्वालिफिकेशन आण्डवेंड़त क्या काबिल्यत चाहिए इंदरने नाराजी सेवसे देखा और कहा भिक्मंगे यहा नहीं रह सकते तुम्हारे पास मोटर है ट्रांसिस्टर सेट है रेफ्रिजरेटर है सोफा सेट है अप इंदर कारियम परे इवड़ बिच्छकार कुन्दू दामसिकेन उकुलाटो निंगक ट्रांसिस्टर होंडो मोटर कार होंडो रेफ्रिजरेटर होंडो इंदर अधिकान सोफा सेट होंडो तुम्हारे इंदर जी की रोषपूर्ण छवी देखता रहा इंदर बोलते गए तुम्हारे इंदर नुरत निल्लाए परयान बच्चे पबलिक स्कूल में पड़ते हैं कि कि गवारों के स्कूल में क्यक्टस के कितने प्रकार जानते हो कि क्लब में जाते हो इंदर नुरत निल्ला मक्कल इवड है अनर पड़्किननुदौ इज थे राबर नटकनना कुछाए इर पड़ीकिनन सरकार श्कूल एले बड़िकिननौ पबलिस्स्कूल्ड अनपडिकीनद़। क्टसन एत्तर वे राइट्ची वंटन अरयाम। प्रिक्टसन एत्तर वे राइट्ची वंटन अरयाम। अवा आधिन यत्र वेराई चियोंटना रियामूं। यंदन अधिगम। क्लब लेद क्लब लाण पोवन अधू। जवाब के लिए थोड़ा वक्त देखकर इंदर ने कहा फिर तुमने यहां आने की हिम्मत कैसी की। इत्रय अन्नु इल्ला ताहल एंगे न निनके धायरिय मनेंड वीटल वन्न वीड़ी वोई क्यान। त्रिशंकुने जरा अकड कर कहां मुझे विश्वामित्र जीने भेजा है वे रेंट कंट्रोलर हैं उनका ओडर। अपत्रिशंकु देश इविट्ट वर्यम एननं इवड़ विट्टर आरा नर्यामों विश्वामित्र नान। अध्येहान इवडिता रेंड कंट्रोलर रेंड कंट्रोलरंन नरेके अध्यातनन पावर वेघ्छ часов अध्यातनन ओडरेंसे चाने यान इवड़े वन्नद इन्दर तपाच्से उट खडे हुए ए कंगुली उसके ओर ऐसी गुमाते हुए जैसे इसे कलेजा फार दें वे चीखे इंदरने देश्य मन उर्य वेरली चुरुट्टि आ चुरुट्टि ले इ त्रशंगूड है कारल वर्गी न बोलतो उर्य देश्य ओंड़ा रहने वे चीखे मुझे विश्वामित्र का डर दिखाता है ऐसे रेंट कंट्रोलर यहां 200 आ चुके है सेकेट्री से कहकर कल ही तबादला करा दूँगा वो यहनने विश्वामित्र पेरिवर्ग न नुम पेड़िपी के ले इदो बोल दे रेंट कंट्रोल मारे पत्तिरीवद नतने जांग कंड़ा टूलगा एदो सेकेट्री वोड परण्याल अंडलो इप्पन निंगडई रेंट कंट्रोलर विश्वामित्र ने ट्रांसर आइकिम तब बादला करा दूँगा विश्वामित्र का बाप भी तुम्हे यहां नहीं बसा सकता विश्वामित्र ने तनने चीत विलिक आन इंदर उसने ठेला लोटाया और सीधे विश्वामित्र के बंगले पर पहुँचा बोला साहप इंदर देवने मुझे भगा दिया कहा कि तुम् यहां रेने के लायक नहीं हो उन्होने आपको भी गालियांगी विश्वामित्र के बंगले तांगलें कोरा चीत विलिक आन इंदर इंदरके बच्चे की इतनी हिम्मत मैं उसे कल देखूंगा तुम रात कहीं काटलो कल मैं तुमें उसका मकान दिलाओंगा पर विश्वामित्रन विट्टो उड़कनन वाशीली उट्टू परगोट अल्ल्या विश्वामित्रन बरें आया पुत्तरें धायरी हो जाना मनें नाला नोकी कोड़ा नियुरिगारींची इनन इवडंगीलों उन्न स्टेय उप्पे के नाला निने का वीड जान रडिया की तराव तुम ने हाथ जोड कर कहा साहप मैं वहा नहीं रहूंगा वेलोग बड़े जंगली हैं विश्वामित्र ने अब उसे गुसे से देखा और कहा तुम्हें वहा रहना होगा अब यह तुमारे मकान का सवाल नहीं रहा मेरी प्रतिष्ठा का सवाल बंगया है पर विश्वामित्र ने अब इल्ला इल्ला इनी ना इद विडूला इद एंड़ प्रस्टीज इन्द इश्वान मेरी प्रतिष्ठा का सवाल है एंड़ प्रस्टीजिन्द इश्यू अनिदू जान इनी निन्ने अवड़ तामसिपीचिटे अड़ंगू त्रशंकुने कहा साहप अब इस बात को छोड़िये मैं महा नहीं जाओंगा मैं तो अपने उसी मकान नेरहूंगा पर त्रशंकु अंग मनसिलो औरपीगे त्रशंकुने सागले आगरे हंगड़ू त्रशंकु वरेंसारे एननी के अवड़ा पोवंड़ा अवरे मनिशेरे अल्ल देवेद अन्यान एन्डसलतंग तामसिचोड़ा वह चलने को मुड़ा विश्वमित्र ने कहा बगर वहां कैसे रह सकते हो वह मकान तो मैंने आज दूसरे को एलोट कर दिया त्रशंकु गी आखों के सामने दुनिया थोड़ी देर तक गोल गोल घूमती रही वह विश्वमित्रम परे आयो निन्ट पाड़ेए वीटलो नुनिया किनी पोई तामसिके नोकति ल्या अधि यां वेराया आलको गोड़त्तु त्रशंकु निपेट्टन यंदे यणो नारे इल्ला उल्ल्ल वीडुम पोई वह सड़क पराया और ठेला लेकर एक धर्मशाला की तरफ चरिपड़ा आरकों वीडुम गोडु इल्ला तोरी तामसिके न धर्मशाला इलेकि तंड उन्दुवंडी मलीचे त्रशंकु पोई तपसे त्रशंकु धर्मशाला में पड़ा है इपड़ुम अयला धर्मशाले लान। भूमिलेके वरन विश्वमित्रंडे वाशी सम्मधिकी नुएल्ला अदु पोले आन इविडित्त त्रशंकु मास्टर इपड़ इव्यंग्य इपड़ियांकल समोहत्ती नड़कन उरिवाड वेरे तच्चेद पोनम्बु अध्यावगरे, कुट्टीकलोड पाश्याल्टी गानिके नाध्यावगरे PWD ले वेट्टिच्च, पैसावंडाकना कॉन्ट्राक्टर मारे, रेंट कंट्रोलर मारे अगने-ईगने, उर्वाρ इश्यूस, अध chances, अध कडिधते वीडियो लिटिस्कसी या अडित्टे वीडियो लिं नमक्की ये आधर ने पच्ची, नमिल चेयार ओव्लव़ध कोले ओधरने पच्चियोवल डिस्केशन, पिन्न इदिन्दे हाइलाइट्स इचाप्टरंडे, अधुवोल एननक क्वेस्टिन पेपर डिस्केशन, मोडल क्वेस्टिन पेपर वोंडु, कैलिकर्ट इन्वरसिटी ले, पिन्न अधु अधु अप्पन्दन्ने, प्रीवेस्टिन अपवेलेबलनंगे, आँ कुस्टिनोमा आन्सस वकदमलु, डिस्कस सेए नेरीके, ओके, एन्टाच्च, बाई